हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल रेल फैन पीसी आयार से टीसी पर तो जैसा की फ्रेंड्स आज का वीडियो कॉंकन रेलवे के उपर है आप सब इस वीडियो को पूरा लाश्चत देखिएगा वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर दिजेगा तो जैसा की फ्रेंड्स कॉंकन रेलवे का स्टार्टिंग 26 जैनवरी 1998 को हुआ था और कॉंकन रेलवे के फाउंडर इस इरीधरन कहे जाते हैं कॉंकन रेलवे भारत की कॉमर्शियल राजधानी मुंबई और मैंगलोर को जोडने वाली एक महत्वपूर कड़ी है 741 किलोमीटर लंबी यह लाइन महाराष्ट, गोवा और करनाटक राज्यों को जोडती है कॉंकन यह एक ऐसा छेत्र है जहां पर आरपार बहती नदियां, गहरी घाटियां और आस्मान छूते हुए पहाड है कॉंकन जमीन की एक तत्वर्ती पट्टी भी है जहां पुर्व में समहाद्री परवतमाला और पश्चिम में अरप महासागर है कॉंकन यह एक ऐसी भूमी है जो कई पोड़ारी गाथाओं से जुड़ी है और जहां पर आर्थिक खुशहाली भी मौजूद है और यहां पर प्रचूर मात्रा में खानी जिस्त्रोत, घने जंगल, तथा, धान, नारियल और आम के पेड़ों से हरे भरे मैदान है तो अब बात करते हैं फ्रेंड्स कि कॉंकन रेलवे जब शुरू किया गया तो इस पर सबसे पहली ट्रेन कौन सी शुरू हुई तो इस पर पहली पैसेंजर ट्रेन शुरू किया गया था 20 मार्च 1993 को उडूपी और मैंगलोर के बीच चलाए गया था कॉंकर रेलवे की रेलमार की दूरी 741 किलोमीटर रोहा से मैंगलोर तक है और यह तीन राज्यों में बटा हुआ है वो कैसे महाराष्ट के रायगर, रतनागिरी तथा सिंदु दूर्ग तथा जिल 382 किलोमीटर तक महाराष्ट का एरिया है और गोवा का 105 किलोमीटर और करनाटक का दक्षिड कनर वा उत्तर कनर जिल्ले 273 किलोमीटर से यह ट्रेन मतलब यह एरिया गुजरती है कॉंकर रेलवे कुछ लोग का मानना है कि केरल का आधा हिस्सा कॉंकर रेल खंड में आता है लेकिन ये बात बिलकुल गलत है इस परियोजना का कोई भी भाग केरल राज में नहीं है फिर भी उसने धनरासी की सहायता प्रदान की है कॉंकर रेल खंड में क्योंकि इससे उसे काफी लाव मिलेगा तो अब बात करते हैं फ्रेंड्स कॉंकर रेल खंड पर जब आप ट्रेन से यात्रा करते हैं तो कई तमान चीजे आपको दिखने को मिलती हैं तो उसमें हम आपको बता दें रेल मार्ग पर बड़े पूलो की संख्या 174 और छोटे पूलो की संख्या 1679 सुरंगो की संख्या 92 और सुरंगो की कुल लंबाई 83.60 km तक है जितने सुरंग है उसकी कुल लंबाई 83.60 km और सबसे लंबे रेल सुरंग पीर पंजाल जी से कहते हैं या फिर बनिहाल रेल सुरंग जो जम्मु कास्मीर से यहां तक मौजूद है उसकी कुल किलोमीटर की लंबाई 11.250 किलोमीटर है सबसे लंबे पूल की लंबाई 2065 किलोमीटर होनावर के निकत शर्वती नडी पर मौजूद है सबसे उचे पूल की उचाई 64 किलोमीटर यानि की 210 फूट रतनागीरी के निकत पनवल नडी पर मौजूद है यहाँ पर ट्रेन जब चलती है तो उसकी गती जो चमता है वो 160 km प्रतिघंटा और यहाँ पर कॉंकर रेल खंड पर railway station जितने मौझूद हैं वो कुल आपके 53 हैं सडक क्रॉसिंग 288 है और जो कॉंकर डेलवे आपका बनकर तयार हुआ है इस पर योजना का पूरा कुल लागत 3060 करोड में बनकर तयार हुआ है तो फ्रेंट्स आज की जानकारी बस इतनी ही कॉंकर डेलवे के बारे में आपको सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में बता दिया है आपको आज की जानकारी कैसी लगी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल से जल सब्सक्राइब कर लिजे भारती रेलवे से जुड़ी आपको कोई भी जानकारी चाहिए पूरे भारत की सबसे पहले सचाई के साथ वो मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से बताता रहूंगा आप ल पर भी आप हमें फॉलो कर लिजे वहाँ पर भी छोटे मोटे इंफॉर्मेशन देता रहता हूं भारती रेलवे से जुड़े तो फ्रेंड्स चलते हैं आप से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर किसी नए टॉपिक पर आप सब अपना ख्यार लखेगा खाते पीते रहिए म बस तरह ही चलते हैं फ्रेंड्स टेक केर बाई बाई